Everyone, welcome to Sumedh tutorial. Today I am going to discuss about the leaf lecture 5. Start करते हैं। The leaf is a lateral generally flattened structure borne on the stem. तो जो leaf होती है, हम सबने देखा है प्लांट को, जो प्लांट की स्टेम होती है उस स्टेम से क्या होती है, leaf ओरिजिनेट होती है। तो ये क्या बोल रहा है, जो leaf होती है वो फ्लैटनेट स्ट्रक्चर होती है एंड ये ओरिजिनेट कहाँ से होती है, ये निकलती कहाँ से है, तो स्टेम से। ओके, तो आप ये फिगर देख रहे हो leaf की, ये पार्ट क्या है, lamina, leaf base, petiole, axillary bud, stipule. तो ये सारे पार्ट को मैं डिटेल में एक्सप्लेन करूंगी। तो स्टेपुल आप देख रहे हो कि स्मॉल leaf लाइक स्ट्रक्चर होती है जिसे स्टेपुल कहते हैं, एंड leaf बेस जहाँ से leaf अटैच होती है स्टेम से उसे leaf बेस कहते हैं, एंड ये पेटियोल रीजन है। तो ये सारे पार्ट को फिर देखेंगे। Next, it develops at the node and bear a bud in its axil. And ये जो leaf होती है वो कहाँ से डेवलप होती है, तो जो स्टेम की नोड होती है वहाँ से क्या होती है, leaf जनरेट होती है। तो मैंने आपको अपने प्रीवियस लेक्चर में देखा होगा, अगर आप न्यू हैं इस चैनल पे तो आप मेरे प्रीवियस लेक्चर को देख सकते हो। तो अगर आप, तो मैंने उसमें बताया है कि नोड और इंटर नोड एंड बड किसे कहते हैं। तो जो नोड होती है वहाँ से leaf क्या होती है, डेवलप होती है, एंड एक्सियल रीजन जो होती है वहाँ से क्या होती है, बर्ड निकलती है। तो बर्ड को क्या कहते हैं, कली, तो उसे ही बर्ड कहते हैं। Next, the axillary bud later develop into a branch. और जो एक्सिलरी बर्ड होती हैं वो डेवलप कर जाती हैं ब्रांच में। तो आपने प्लांट को देखा है, प्लांट में बहुत सारी ब्रांचेस निकली होती है। तो आप फिगर से देखें, ये जो पार्ट है, ये सारी पार्ट आप देख रहे हो, तो ये एक स्टेम है एंड स्टेम से बहुत सारी ब्रांचेस निकली हुई है। तो वही बोल रहा है जो एक्सिलरी बर्ड है वो क्या होती है, बाद में डेवलप हो जाती है बहुत सारे ब्रांचेस में। Leaves originate from shoot apical meristem and arrange in an acropetal order. तो leaf जो होती है वो ओरिजिनेट होती है सूट एपिकल मेरिस्टेम। तो मैंने आपको बताया था कि सूट सिस्टम कैसे किसे कहते हैं एंड रूट सिस्टम किसे कहते हैं। ओके, तो जो leaf होती है वो ओरिजिनेट होती है सूट एपिकल मेरिस्टेम से एंड ये एक्रोपेटल ऑर्डर में होती है। तो हम नेक्स्ट लेक्चर में मैं आपको बताऊंगी, जब मैं फ्लावर के बारे में बताऊंगी तो उसमें मैं आपको बताऊंगी कि एक्रोपेटल ऑर्डर क्या होती है एंड बेसीपेटल ऑर्डर भी एक होती है, तो उसे acropetal order and basipetal order. Okay, next, they are the most important vegetative organ for photosynthesis. जो प्लांट होती है वो मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट होती है प्लांट की, जो leaf होती है मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट होती है प्लांट की, तो वो क्या करती है, फोटोसिंथेसिस में हेल्प करती है। Next, a typical leaf consist of three main part, leaf base, petiole and lamina. तो मैंने आपको फिगर से दिखाया, आपने leaf को देखा तो उसमें कौन सी पार्ट होती है, तीन थ्री पार्ट जो होती हैं वो मेन थ्री पार्ट होती हैं, leaf base, petiole and lamina. Okay, the leaf is attach to the stem by the leaf base and many Bear two lateral small leaf like structure called stipules. तो जो leaf होती है वो स्टेम से अटैच होती है leaf बेस के थ्रू। ओके, तो आप फिर से फिगर देख लीजिए leaf की, तो आप देख रहे हो कि ये पेटियोल्स रीजन है एंड मैं जो नेक्स्ट पार्ट है वो क्या है, स्मॉल leaf लाइक स्ट्रक्चर आप देख रहे हो स्टेपल, तो इसे ही स्टेपल्स कहते हैं। Okay, next in monocotyledonous the leaf base expand into sheet covering the stem partially और होली। तो जो मोनोकोटाइलिडनस प्लांट होती हैं उनकी जो leaf होती है वो एक्सपैंड करती हैं, फैल जाती हैं एंड वो क्या करती हैं, पार्शियली या फिर पूरे तरीके से वो स्टेम को कवर कर लेती हैं। उनकी जो leaf है इतना ज़्यादा डिस्ट्रीब्यूट हो जाती हैं तो उनकी उसकी वजह से क्या करती हैं वो स्टेम जो होती है उसको कवर कर लेती हैं। तो ये मोनोकोटाइलिडनस में होती है, तो आप अच्छे से इसे याद रखें क्योंकि monocotyledonous and dicotyledonous plant two type के प्लांट्स होते हैं। And next in some leguminous plant the leaf base many become swollen and which is called the pulvinus. तो जो लेग्यूमिनस प्लांट होती हैं उनकी जो leaf बेस होती है वो स्वेल कर जाती है, मतलब, अ, फूल जाती है, जिसे कहते हैं pulvinus. Next the petiole held help hold the blade to light. Long thin flexible petioles allow to leaf blade to uh, flutter in winds, thereby cooling the leaf and bringing fresh air to leaf surface. ये जो पेटियोल्स होती हैं वो क्या करती हैं, पेटियोल्स जो होती हैं वो leaf को इस तरीके से अरेंज करती हैं leaf को, जिसकी वजह से क्या होती है उन पे जो सन की लाइट होती है वो सही तरीके से लाइट, अ, सारे जो leaf होती हैं उन पे क्या सही तरीके से लाइट पड़ सके, इस तरीके से पेटियोल्स अरेंज होती हैं। एंड वो क्या करती हैं, एंड ये जो इस पेटियोल्स की वजह से जो leaf होती है वो फ्लेक्सिबल होती है, जिसकी वजह से आप आपने देखा होगा कि जो, अ, leaf होती है वो हवा में क्या होती हैं, हिलती हैं एंड उन्हें क्या होती है, जो, अ, एयर्स होती हैं वो क्या होती है, leaf को मिलती है एंड leaf क्या करती हैं, कूल रहती हैं, जिसकी वजह से। तो ये सारा किसकी वजह से होता है, पेटियोल्स की वजह से। तो ये पॉइंट क्या है, इम्पॉर्टेंट है। The lamina और the leaf blade is the green expanded part of the leaf with vein and veinlet. तो आपने फिगर से देखा leaf को, तो leaf में जो लैमिना होती है एंड leaf ब्लेड होती हैं वो ग्रीन एंड एक्सपेंडेड पार्ट होती हैं जो कि फैली हुई होती हैं। एंड इस, अ, में क्या होती है, वेन एंड वेनलेट्स होते हैं। तो leaf में क्या होते हैं, वेन और वेनलेट्स होते हैं। तो जब मैं वेनेशन पढ़ाऊंगी, नेक्स्ट लेक्चर होगी वेनेशन, मैं आपको उसमें क्लियर कर दूंगी कि leaf की अरेंजमेंट जो होती है वो टू टाइप की अरेंजमेंट होती है एंड जो वेन एंड वेनलेट होते हैं वो किस तरीके से अरेंज होते हैं। तो मैं नेक्स्ट वीडियो में आपको वो क्लियर कर दूंगी कि वेन एंड वेनलेट्स क्या होते हैं।
There is usually a middle prominent vein which is known as midrib and ये जो मिडिल प्रोमिनेंट वेन होते हैं उन्हें मिडरिब कहते हैं। Vein provide rigidity to the leaf blade and act a channel for transport for water, mineral and food material. तो जो वेन होते हैं वो क्या करते हैं, रिजिडिटी प्रोवाइड करते हैं लीफ ब्लेड को एंड ये चैनल के रूप में भी रोल प्ले करते हैं, जिसकी वजह से क्या करते हैं, ये वाटर के ट्रांसपोर्ट करते हैं, वाटर एंड मिनरल के ट्रांसपोर्ट करते हैं एंड फूड मटेरियल के भी ट्रांसपोर्ट करते हैं ये जो वेन होते हैं। ओके, एंड तो आई होप गाइस आपको अच्छे से क्लियर हो गई होगी ये टॉपिक। तो आपको कोई भी डाउट है तो आप कमेंट करके ज़रूर पूछें एंड नेक्स्ट वीडियो में आपको मैं बता दूंगी वेनेशन किस तरीके की अरेंजमेंट होती है। तो अगर आप चाहते हो eleven twelfth and BSc level तक की biology lecture and motivational video, tips trick related video, तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। Thanks for watching.